तव Chile कैसे ह आप सभी लोग मैं दीतन अंगरवाल अगर आप मुबायर पीरिंग करना चाते हैं अगर आप मोबायल की फीड़ में आना चाते हैं अगर आप अबी तक मोबायल को को खोला नहीं हैं आपने अभी तक मुबाइल पर कुछ भी काम ने किया, फॉर मसलन आपने चिप लेपल पर काम ने किया है, यह आप कनेटर पर काम करते हैं, आप सिर्फ फुल्डर चेंज करते हैं, आप सिर्फ कनेटर चेंज करते हैं, फॉर जाम पर सी सी चेंज करते हैं, माइक बदल देते ह आप कि किसी भी ही को रिभोल्ड नहीं किया या अपने किसी भी आईसी को रिभोल नहीं किया और आपना Shakti robust की अभी तरही तो सही तरीके से रिभोल नहीं होती है आपके आईसीं आपकी CPU लगाने के बाद आपका CPU डैमेज हो रहे हैं। आपको EMMC आपको UEFI में चेक नहीं आता है या आपको EMMC निकल और आपका animals निकल रहे हैं। आप Nгиमाल IS को इंकर आपकर minerals क काम कर रहे हूं। अगर आप IC रापको linguistic knowledge नहीं हैं। रिजिस्टर अगर माल लिजए एक 5K का रिजिस्टर है for jumper और 5K का रिजिस्टर हमें या किसी circuit में चाहिए और हमें 5K का नहीं तो उसकी जिए कि किस value का register या कितने value के register लगा कि पाँच के को हम fulfill कर साते हैं तो यह सारी चीजें समझने के लिए circuit समझने के लिए आप या बोर्णियों से उपर समझना चाते हैं, आप जानना चाते हैं कि मैं जानना चाता हूं मेरा नेट्रोक काम कैसे करता है, मेरा ट्रांसरीवर डब्लू टीर काम कैसे करता है, मेरा पी एफो काम कैसे करता है, या मैं और्यो सेक्षिन मेरा काम कैसे करता है, सबसे पहले एक मेरा the battery connector से पहले मेरा DC2DC इसे बनता है BPH क्या होती है वियो ब्वाब क्या होती है किसी वी तरह की सप्लाइयां समझने के लिए VREG क्या होता है यृविदी क्या होता है या VCC क्या होता है हमारे ICO के structure कैसे बनाते हैं ICO को counting कैसे करते हैं और micro jumping कैसे करते हैं अंदर pad level पर काम कैसे करना है अगर कोई pad निकल जाए तो उसको find out कैसे करना है अगर हमापर schematic नहीं है या हमापर कोई भी bitmap नहीं है या बोर्णियों या हमारे पर computer या network internet ही नहीं है तो भी हम उसको कैसे find out कर सते ह तो यह सारे fault आपने आपको मिल रहे होंगे इसके अलावा light section बनाने में आपको बहुत दिख कर जाती है आप coil diode आप IC सब change कर लेते हो एक आद दो set बन जाते हैं पर सब change करने के बार आपका diode गरम होता है या आपको light बनने के बार आपके phone sort हो जाता है ज्यादा तर लोगों का होता होगा कि graphics IC उल्टा लगाने पर पूरा sort कर देते हैं ग्राफिस IC पर उनको fundamental नहीं पता आपका display आता है फिल चला जाता है डिस्प्ले आपका जिलमिर आता है आपको net truck में बहुत सबस्यादा दिख्कत आ रही है net truck में आपके concept clear नहीं है इसी वज़े से आपके net truck बन नहीं रहे हैं आपको पता नहीं है कि सुरुआत कहां से करें पावर इसी पर रिबॉल करें या एक CPU निगा लें या MMC पर काम करें या कोई sorting धूरें फोन में करना सुरुआत कहां से करना है आप से battery के connector को चेक करते हैं और बैटरी चेक करते हैं और बस आप इसके बाद बो नहीं पाएंगे और यह प्रॉसिबल नहीं है आप किसी दुकान में बैठ कर काम कर पाएं क्योंकि अगर आप किसी दुकान में जाकर काम सीखते हैं तो दुकान में जो भी काम सिखाने वाला मास्टर होता है वो 98% 60-50% पहले अपनी दुकान का काम करने में वेस्ट होता है और पूरे दिन बर वो आपको या तो एक बोर्ट दे देगा जिसमें आप बस आप मुझे बताएं आप में से कितने वी लोग ऐसे हैं जो दुकान में काम करके इस तरह का नुवाओ लिया होगा कि उन्होंने बस आपको दो एक बोर्ट दे दिये और बस वो का ही आईसी नि ही बात है और customer के बोर्ट पर कहका तो आपको बुला लेते हैं वो customer के actual बोर्ट देते नहीं है और देते हैं तो वो भी basic काम करवाएंगे प्ड वह मस्टर लेवल के काम है वो नहीं क्यों को पता है क्योंकि वह बहु जानते हैं कİ appeal ने सीखा नहीं है आप यह बाद नहीं दोस्तों दुकान पर बैड कर सीखानी जा सकता दूसी बात दूसा पॉइंट करते हैं अगर आप किसी आठ हजार पाच हजार दस हजार पंदरा बीस पच्छे सजार वाले इंस्टिटूट में जाते हो तो आप पहले सोचो कि उन इंस्टिटूट की फीज इतनी कम क्यों है क् उनको क्या ऐसा लगता है कि उनको नॉलेज थोड़ा कम लेवल का है इसलिए उनकी फीज कम है या वो यह जानते हैं कि हम तो कम फीज लगेंगे तो ज्यादा लोग अट्रेट होंगे तो ऐसा होता तो मर्सरी ने अपनी कम सैलिंग क्यों नहीं करती मर्सरी सबसे ज्यादा 15 t. का आज हर欸 घर में मरसरीज होती अज हार EU घर में BMW होती आज हरे जर में एक s क्लास की कारी होती पर उसके बाद भी व wen diligent क्यूं क्यों नहीं करता क्योंकि जो अगर अपनी व tuning जानता है और वह कभी कम dieses होती है वैसे ही अगर आप अपनी आपको बहुत कम आखते हो तो ही आप इसे कम वेल्डू वाले इंस्टिटुट में जाओगे और अपना टाइम पास करोगे और उसके बाद होगा क्या ऐसे इंस्टिटुट में सीखने के बाद में दोस्तों प्रॉब्लम क्या होती है आप कि आप आप स्केमाटिक शीख लिया बर आप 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 ने इसिए को रिबोल कर आगे बर आप स्केमाटिक में दंपे माला जब तक बूर्णियों में लाइन है तब तक आपको समझ में आ रहा है अधर वाइस नहीं क्योंकि टीचर आपको स्रीपीट के दंपे पढ़ा र आपको दस साल का कैरियर या पास साल का कैरियर बताते हैं मतलब वो पैदा होने से ही मुबाइल रिपेडिंग कर रहे हैं या फिर ऐसे लोगों को आपने टीचर बनते हुए देखा होगा ऐसे लोगों को आपने पढ़ाते हुए देखा होगा जिनका एजुकेशन ही जीरो ह मतलब जिनको खुदी जिनोंने कभी 10 भी पास नी किया होगा 12 भी पास नी किया होगा मुस्किल से कॉलेज गए होंगे वो आपको इलेट्रोनिस्ट पर आ रहे हैं और इलेट्रोनिस्ट के फंडे बता रहे हैं कि देखो कैपसिटर एक्चल में यह होता है बाकियों को तो कि वो आपको सिखा देंगे क्योंकि दोस्तों आखरी में होता है क्या है ना ऐसी जगे से निकल कर आप रहना इदम कन्फ्यूज होते हो फिर बाद में इतनी सारी क्योंकि देखो किसी भी इंस्ट्यूट में जाकर आप जब पूरा तो सीख नहीं पाओगे उसके बाद आप काफी वीडियो को देख रहा था तो उसमें काफी रील ऐसी मिल रही थी जिसमें पचास-पचास स्टूडेंट एक-एक साथ बैठे हुए हैं आप लोग अभी यह नहीं सोचते कि मैं ऐसी भीर में जाओं जहां पचास स्टूडेंट बैठे हुए हैं और इतनी पीछे या दो पाच मीटर तो कम से कम एटलीज या दस मीटर फासला है जिसमें स्टूडेंट बैठ पीछे बैठा है जिसको प्रॉपर तरीके से बोर्ड भी नहीं दिख राई दे रहा है बट बो बैठा हुआ है यह सोचके कि तो मैं एक बड़े इंस्टूड में आ गया हूँ य अगर आप एक बात कहना हूं से कि सर मैं यह पैसा करजे का लेकर आ रहा है हूं क्या मैं इसको सीख जाओंगा अगर वो आपको एडमीसन दे दे देता है ना दोस्तों तो पहली बाद समझ लेना कि वो सिव आपका पैसा चाता है क्योंकि अगर सही एक बंदा होगा जन्यू कि मोबाइल बनाना चालू कर दिये और आपने अपनी कमाई अच्छी खासी गाड़ी कमाई चालू कर दी जो जितने भी जो बैनर तरले इंसिटूट चलते हैं जो यह दावा करते हैं कि जाते साथी पचास जार कमा हो एक लाग कमा हो दो लाग कमा हो उनने जीवन में करना चाता हूं एक कि आप किसी को भी चुनिए बट आप उसको ट्रटो लिए कि क्या वह वह वाकि में सिब आपके पैसे चाता है कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने दो दिन क्लास लग गई हो तीसे दिन भी वह आपको बिठाने के लिए तयार है जिस बिकॉस की सीटे भड़नी होनी है बहला ही आप कौने में बैटे रहो या खड़े रहो बस आपको उसको सीट भड़नी है बस आप क्यों नहीं सोचते कि जब एक कोई इंस्टिटूड वाले आपको यह कहता है कि मेरी क्लास अट घंटे की है दस गंटे की है बारा घंटे की है उसके बाद भी जब दो तो आप 48 घंटे की क्लास को दो घंटे के एक रिवीजन में कैसे कवर्ड कर सकते हो यह तो आपके साथ ना इनसाफी है और यह बात ना इनसाफी की नहीं है यह आप ही के साथ में की गई चीटिंग है दोस्तों मैं देवादर अगवाल मैं सब इतना चाहूंगा कि आप कोई भ लोग एजुकेशन वाले लोग हैं यह पहले सही अपना पूरा पीपीट पीट सब बना कर लाते हैं और सब उसी को चलाते हैं उसके बाद में फिर पदा चलता है कि उनको कुछ आता ही नहीं है मतलब जब भी भी काम करेंगे या तो डाइग्राम खोल के काम करेंगे या तो तो पि-पी-टी, लाइनों का नॉलेज उनको है नहीं. क्या होता है कि दोस्तों दो तरे के, मैंने कालेज में जब मैं तो मैंने कॉलेज में दो तरे के लोगों को देखा था, बढ़ाते हुए, एक जो किताब लेके हाद में पढ़ाते हैं और एक जो बिना किताब के पढ़ाते हैं तो जो senior थे ना वो बिना किताब के थे और उनके बास solutions उनके बास ट्रके हैं और उनके पास में वो चीज थी जो दूसरों के पास नहीं थी तो आपको भी एक ऐसा institute चुनना पड़ेगा जो आपको समझे आपके पैसे को ना चाहे देखें दोस्तों अगर आप किसी institute जाते हैं और आपको सीधे ये बोला जाता है कि आप हमसे ये टूल खरी लीजे आप हमसे ये बेनेफिट उठा लीजे हम आपको ये दे देंगे वो दे देंगे तो आप समझे लो आप एक स्कैम में फसरे हो आप अपनी ही मर्जी से टूल पर्चेस करके अपनी ही जहां आपको लगता है कि जो इंडिया में सबसे बेस्ट डीलर है पहले उसको सर्च कीजे उसके बाद टूल लीजे कभी भी अपने किसी institute के भैकावे में आके टूल मत करी दिये मैं कभी भी अपने student को नहीं बोलता ह हूं मैं आपको suggest कर सकता हूं कि मैं world class tool dealer आपको देता हूं for jumper मैं हमेशा दिली के जैडेक्स मलेक या भोपाल के रामराच की बात करता हूं उसके लावा मैं बोलता हूं अगर आपको किसी और से लेना है तो आप उससे भी ले सकते हैं आप दिली में जाकर प्रिंक्स से ले स बिली में जाके बाबर Yoga टूल से लेसकते हैं कहीं सभी बहुत बड़े बड़े टूल दीलर हो सभी बहुत अच्छे और जो आपको बिस देड़े देगा जो आपस ब्रृत बात करेगा आप उससे जाकर प्लिस ले लिजए तो मैं यह ही चाहूंगा कि आपके पी टूल हो ताकि आप काम करें दोस्तों सच्चाई ये पता होना बहुत ज़र ज़री है पर ये सच्चाई की बात कोई नहीं करता है आज की डेट में जो चल रहा है वो बिजनस चल रहा है थोड़ा सा बिजनस से आप बचके रहिए बाकि अगर आप एसर टेली कॉम जोईन करना करें अब को कभी lifetime आपको जब भी भी हम न अब एक साल में बड़ाव मतलब हर मैद एक बारको बैकय अब समझें कि आप कभी भी 2012 संब्सक्राइब की आफ पता है 2019 के स्टुडिन को को आज हम पड़ा है 2024 फिर इसमें पास साल कंतर होगा फिर भी हमने उसे एक रुपे भी डिमांड नहीं किया और नहीं उसे करेंगे सिर्फ बैक अप के टैम पर उनको रहने और उनको जो अपने खाने का है वो भी सिर्फ तीन सो पान सो रुपे या जो भी वो एवरेज ली जहां रहना चाते हैं वहां उनको बस देना होता है इवन उनकी जो पीपीडी उनका जो स्टेंसल उन सब में भी हम कभी उनसे पैसे नहीं मांगते दोस्तों यहां से जाने के बाद इंसिटूट से इंसिटूट में क्या-क्या मिलेगा वो तो मैं डिसकस करूँगा पर इंसिटूट में जाने के बाद म सबसे पहले स्टूडेंट को तीन महीने तगरा एक पैट्रेस लेवल पे काम करा जाता है और उनको हर दिन सर्विलेंस पर रखा जाता है उनको किस तरह से काम करना है उसको सारे तरीके बताया जाते हैं हम कोई बूल बच्चन वाली किलास देकर बच्चों को नहीं बेशते कि जाओ महनत करो पैट्रेस करो हमारा एक तरीका होता है पैट्रेस करवाने का और इसलिए हमारे जो आउपूट है वो निकर अभर के निकरते हैं और हमारे जो जादा तर स्टूडेंट है वो एक इंस्टूट के रूप में बना लेते हैं और अपना ही इंस्टूट चलाते है दोस्तों मैं बिल्कुल किसी का नाम नहीं लूँगा कि हमारे से पढ़के कौन के वह इंस्टिटूट चला रहा है सब अपना ही दमपे और अपने ही बलपे कर रहे हैं बट अगर हम उनका एक माध्दम हो सकते हैं बेसिक वडवेर, एडवान सॉडवेर और प्रो लेवल ओन, और जब बैकप में जेटेक की क्लास दोस्तों हम कभी भी यह नहीं बोलते कि आप हमसे तीन दिन के अंदर चार दिन के अंदर, या पास दिन के अंदर आप हमसे UFI भी पढ़के जाओ, JTEC भी पढ़के जाओ, MIPP भी पढ़के जाओ क्योंकि दूस्तों यह है ना आपको पढ़ा कर भगाने वादा एक तरीका होता है कि भी दूसरी बाल तो मैं आ नहीं पाऊंगा, बता नहीं पाऊंगा, ऑनलाइन में मैं तो मैं क्या ही बोलूँगा तो भी जो भी एक बार में पढ़के चले जाओ और आपको क्या लगता है कि एक 50-50 जार के बॉक्स के आप इतने सारे जब आप बिपी आप जे टेक की इन्सप की बाते करते हो जब आप पढ़ते हो तो आपको ऐसा लगेगा कि वो दुनिया में आप हो यह नहीं आपकी सारी चीजें पढ़ाई आपके सरकी ओपर से ऐसे जाएंगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा और 98% तो बॉक्स में आपको ट्रेनिंग सिप ठीओरिकल ही मिलेगी पैटिकल को आपको ट्रेनिंग मिलेगी ही नहीं बहुत सारे ओप्सेंस तो सिप आपको दिखा दे जाएंगे वो आपको बता ही नहीं जाएंगे क्योंकि उनके बाद में फोन होते ही नहीं है और वो इस्टूडिन के फोन को अटेंड भी नहीं करते हैं इससे बिल्कूल बिप्रीत है आप हमें लाइव फेस्बुक में जाके देख सकते हैं हमारे जो एसपर्ट है मिलन सर उनका हैंड स्किल और उनका जो यूएफाई और जेटेक का नौलेज है वो वर्ड क्लास नौलेज है आप बात करेंगे हमारे जो सौड़वेर के टीचर हैं दुरुके सर उनका जो बेसिक एड़वान सौड़वेर है वो काफी वर्ड क्लास है जो आपके विंडू 11 हो या जनरेशन 12 हो उसमें भी आपको ड्राइवर डलवाना और प्लस ऑफ-लाइन उन-लाइन फ्लैसिंग की आपके सारे कंसेट क्लायव करके आपकी के हाथों से फ्लैसिंग करवाते है आपको बिलीब नहीं होगा कि वह 30-30 लोगों को एक दिन में CPU लगवा देते हैं हम आपको गरंटी देते हैं कि आपको तीसे दिन में लाइप पावर चौथे दिन में CPU लगवा देंगे दूसरे दिन में डूल डेकर CPU आप युनिवर्सल से रिबॉल करोगे वो भी एक बार नहीं पाच बार और पहले दिन में अगर आपने आपने आईसी को भी नहीं टच किया तो भी आप अपने MMC पावर को रिबॉल करके जाओगे और एक नेस्ट लेबल पर दोस्तों एसर टेलीकॉम में कभी भी क्लास चार से पाच या शे से साथ दिन नहीं चलती है हम दो तीन दिन के अंदर आपको कॉंपरेट ने हैतरीन तरीके से किले कराते हैं टेस्टिंग मोड के साथ और एडवांस लेबल के साथ जो आपकी सोच से भी पड़े होता है क्यो देना है और मुझे नहीं लगता है कि यह पढ़ाना भी चाहिए कभी आपने आइफोन की कभी कोई क्लास अटेन की कभी आपने कभी कोई विदेशियों को पढ़ाते हुए देखा कभी उनों ने देखा कि वो डिसी पढ़ा रहे हैं कि कैसे जनरेट हो रहा है क्योंकि ग्राफिक्स, एक लाइट ग्राफिक्स तच तो यही दिन में पढ़ा कर आपको कम्प्लीट करें भेज देंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा आपने कप पड़या और कप आप चले गए, फिर आपको तो लगे आपको तो लगे कहा हां आपने पढ़ लिया पढ़ लिया एक बार मौका दीजे इस टेलिकॉम को और लाइब देखे फेस्बुक में और हमें कॉल किजे एमडी सर को और अपनी सीट को जरूर कीजे और मिलते हैं 28 मार्च को और बैच में मिलते हैं 28 मार्च को बैच में और सच बता रहा हूं आपकी जिन्दिकी बदल दूँगा क्योंकि इस बात का तो एस्परियंस लेकर बैटा हूं थैंक्यू वेरी मच्च